बिजली तूपान जीवान एरम संपत्ती के लिए जोखें भरे हो सकते हैं मौसम की जानकारी मा कब आएगा? अभी आएगा अरे बोलो ना मा कब आएगा? बोला ना अभी आजाएगा ये ले, आ गया कुवा अरे कुवा नहीं मा हमारे गर नल से जल कब आएगा? अरे गुटी, बहुत जल्दी आएगा पानी जल जीवन मिशिन आ चुका है हम एक कदम उठाएंगे तो सरकार दस कदम उठाएगी सच? तुम्हारे गूमे गी शक्कर गी शक्क नहीं मा स्वाच्छी जल्द तो हजार चौबिस तक देश के सभी 19 करोड घरों में पहुचेगा पीने का साफ पानी अब होगा हर घर जल जल जीवन मिशन जल शक्ती मंत्रा ले भारत सरकान प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधिया सेंक्त राष्ट में वर्च्वल माध्यम से मुख्य भाशन देंगे मरुस्थी ली करन भूमी जरन और सूखे के बारे में करेंगे उच्छतरिय सम्वाद दिश और अक्दाता दिवस पर मुख्य मंत्री ने छे जिलों में ब्लड कंपोनेंट सप्रेशन यूनिट का किया वर्च्वल शिरानियास कहा मरीज और परिजनों को साथ में डोनर लेकर चलने की बेवस्था होगी खत्म स्वास्ते मंत्री बनना गुपता ने पोस्ट कोविड मरीजों के लिए उनलाइन अप्लिकेशन किया लॉंच कहा स्वास्ते स्विधाओं में बढ़ुत्तरी से लोगों की परिशानिया होंगी दूर और कोविड के दौरान अवप्रवासी मजदूरों को राहत देने के मामले में केंद्र सरकार ने सुप्रिम कोर्ट में दायर किया हलप नामा कहा अधिकतर राजियों में वन नेशन वन कार्ड योजना है लागू नमस्कार खबरे जार्खंड में आपका स्वागत है मैं हूँ संध्या देमता और समाचारों में आगे बढ़ने से पहले ये संदेश कोरोना संक्रमन की दूसरी लहर अब जार्खंड समेत पूरे देश में थोड़ी कमजोर पढ़ती जा रही है दूरदर्शन आप लोगों से अपील करता है कि इसके बावजूद लापरवाही ना बरतें सभी एहतियाती उपायों का पालन करें और जिन लोगों नी कोविट का टीका नहीं लगवाया है वे जल से जल टीका लगवाएं जब तक आवश्यक ना पड़े घर से बाहर ना निकले और इन तीन आसान उपायों का पालन करें और सुरक्षित रहें मास्क लगाएं दो गज की सुरक्षी दूरी बनाए रखें तथा बार-बार हात धोए और साप सफाई का ध्यान रखें कोविट से संबंदित जानकारी और मार्ग दर्शन के लिए राश्ट्री हेलपलाइन काम कर रही हैं इनके नंबर है शुन्य एक एक दो तीन नौ साथ आठ सुन्य चार छे और एक सुन्य साथ पांच और अब समाचार विस्तार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज संवीक्त राश्ट्र में मरुस्थली करण भूमी चरण और सूखे के बारे में उच्छतरिय सम्माद को वर्च्वल माध्यम से मुख्य वक्ता के रूप में संबोधित करेंगे संयुक्त राष्ट्र में भारत के स्थाई मिशन ने कहा है कि प्रधानमंत्री मरुस्थली करन से निपटने में संयुक्त राष्ट्र समेलन UNCCD के सभी पक्षों के 14.7 के अध्यक्ष के रूप में प्रारंभिक सत्र को संबोधित करेंगे विश्वरक्दाता दिवस पर मुख्यमंत्री हिमन्सोरेन ने आच्छे जिलों रांची, गुमला, पलामू, धनबाद, गिरेडी और पुर्भी सिम्भूम जिले में ब्लड कंपोनेंट सप्रेशन यूनिट का वर्च्वल शिलानयास किया इस मौके पर मुख्यमंत्री जार्खन राजे एड्स नियंत्रन समीती के योट्यूब चैनल का विमोचन और डिजिटल प्रमान पत्रों का वीतरन किया इस आसर पर स्वाक्षिक रक्तदान के लिए ज चारकंड विसिस्ट कैलेंडर का भी शुभारम किया गया खून की कमी से राजे में अब किसी की मौत नहीं होगी इसे लेकर राजे की हर जिले में अब ब्लड बैंक में ब्लड कंपोनेंट सप्रेशन यूनिट की स्थापना का निर्नय लिया गया है पहले चरण में छे जीलों में इसकी आधारशिला रखते हुए मुख्य मंत्री हिमंत सोरेन ने कहा कि अब राजे में मरीज और उनके परिजनों को ब्लड लेने के लिए साथ में डोनर लेकर चलने की जरूरत को ऐसी विवस्था बनाने की कोशिस की जा रही है रक्तदान करना व्यक्ति के स्वास्थे के लिए भी फाइदे मंद है स्वास्थे मंत्री बन्ना गुपता का कहना है कि रक्तदान में किसी जात धर्म की बात नहीं होती और यह सामाजिक समरस्था को भी बढ़ावा देता है कि ब्लड पॉंपनेंट सप्रेशन यूनेट का जो आज हम उधाटन कर रहे हैं यह एक मील का पतर सावित होगा सभी लोग जानते हैं कि हम फून को एक समय सीमा तक ही उसको संरक्षित रख सकते हैं लेकिन जब उसको अलग-अलग पॉंपनेंट में हम डिवाइट कर देते हैं चाहे वो आरबीसी हो चाहे डबलोबीसी हो चाहे वो प्लाजमा हो चाहे वो प्लेटलेट हो तो उसकी जीवन आयों भी हो जाती है राजे में करीब एक लाख यूनिट ब्लड की कमी है इस कमी को दूर करनी के लिए राजी के भाजपा विधायक सीपी सिह ने अन्य सभी जिलों में ब्लड सप्रेशन यूनिट की स्थापना का आग रह किया जन्ता के हित के लिए साथ ही खासकर इस कुरूला काल में यदि इस तरह के काक्रव हो रहे हैं तो अन्य उनके बेहतरी के लिए और भी काम करें विश्व रक्तदाता दिवस पर जिले में रक्तदान करने वाले एक यूवा ने कहा कि वह अब तक तीन बार ब्लड डोनेट कर चुका है और इससे उन्हें किसी तरह की कमजोरी या अन्य किसी तरह की परिशानी का सामना नहीं करना पड़ा रक्तदान करने से लोगों को न सिर्फ अपने स्वास्थ को बेहतर बनाए रखने में मदद मिलेगी बलके कई लोगों को संकट की घड़ी में समय पर ब्लड मिल जाने से जान बचानी में भी सफलता मिल सकेगी रांची से ब्यूरो की रिपोर्ट विश्वर अक्तदाता दिवस पर मुख्य मंत्री हेमंत सोरिन ने रांची में स्थापित किये जाने वाले ब्लड सेपरेशन इकाई की ओनलाइन आधारशिला रखी इस मौके पर रांची सदर अस्पताल में आयोजीत कारेक्रम में उपस्तित सांसद संजय सेट और विधायक सीपी सीह ने स्थापित किये जाने वाले ब्लड सेपरेशन इकाई के सिलापट का अनावरन किया मुख्य मंत्री हेमन सोरेन ने गुमला सदर अस्पताल में स्थापित होने वाले ब्लड कंपोनेंट सेपरेशन यूनिट का भी आज ओनलाइन शिलाने आस किया इस यूनिट की मदद से ब्लड के विभिन आवयों को अलग किया जा सकेगा और एक व्यक्ति द्वारा एक यूनिट किये गए रक्तदान से चार लोगों की जान बचाई जा सकेगी आदिबासी बहुल गुमला जिले में लगभग सत्तर प्रतिशत महिलाएं एनिमिक पाई जाती हैं जिले में अब तक एक हजार लोगों ने रक्तदान के लिए अपना पंजी करन कराया है जिसमें करीब धाई सो महिलाओं की संख्या है जो लगातार रक्तदान करती है जिले की उपायुक्त शिशिर कुमार सिनहा का मानना है कि यूनिट के स्थापना हो जाने से लोगों की मुश्किले दूर होगी मौके पर ब्लट बैंक के प्रभारी आनंद किशोर उराओं ने कहा कि यह यूनिट गुमला की प्रदान साबित होगा इसके स्थापना हो जाने से एक यूनिट रक्त से चार लोगों की जान बचाई जा सकेगी ब्लट कंपोनेंट सप्रेशन यूनिट के स्थापना से रक्त दाताओं में भी खुशी है गुमला जैसे जिले में ब्लट कंपोनेंट सप्रेशन यूनिट के स्थापना हो जाने से समय पर ब्लट मिल जाने से कई लोगों की जान बचाना अब संभव हो जाएगा गुमला से बलदेव प्रसाद शर्मा की रिपोर्ट विश्व रक्त दाता दिवस के औसर पर गिरेडी सदरस्पताल में भी ब्लट कंपोनेंट से प्रेशन इकाई का वर्च्वल शिलानयास आज मुख्य मंत्री हेमंत सोरें द्वारा किया गया इस औसर पर उपायुक्त राहुल कुमार सिनहा ने कहा कि गिरेडी जिले के लिए ये सोभागे की बात है ब्लट कंपोनेंट से प्रेशन इकाई के निर्मान होने से जिलावासियों को काफी लाव मिलेगा इसलेस होता है निर्मार सूम्हार के लेसमान होता है मघा क्रेया है स्वास्थ मंत्री बन्ना गुपता ने भी आज राची में रक्तदान किया इस मौके पर स्वास्थ मंत्री ने कहा कि रक्तदान करने से कोई कमजोरी या किसी तरह की परिशानी नहीं होती है उन्होंने सभी स्वास्थ लोगों से रक्तदान में बढ़ चड़ कर हिसा लेने की अपील की रक्तदान के प्रती जागरुकता लाने के उद्देशे से दुनिया भर में आज के दिन को विश्व रक्तदाता दिवस के रूप में मनाया जाता है इस मौके पर रांची में भी कई जगों पर रक्तदान शिविर लगाया गया रक्तदान को जन अभियान से जोड़ने के उद्देशे से आज बिस्व रक्तदाता दिवस मनाया जा रहा है इस मौके पर सिविल सोसाइटी खलारी की ओर से डकरा में शिविर लगा कर रक्तदान किया गया सोसाइटी के ओर से आयोजित रक्तदान शिविर में बड़ी संख्या में स्थानी लोगों ने हिस्सा लिया और रक्तदान किया शिविर में हिस्सा लेने आए लोगों ने कहा कि रक्तदान के प्रती भ्रांतिया दूर होनी चाहिए स्वस्त व्यक्ति को समय समय पर रक्तदान करना चाहिए रक्तदान को जीवन दान कहा जाता है इस लिहाज से एक स्वस्थ व्यक्ति को दूसरों के लिए रक्तदान करना चाहिए। राची से कर्मवीर की रिपोर्ट। विश्व रक्तदाता दिवस पर पूर्वी सिंभूम रेड क्रोस सोसाइटी द्वारा रक्तदान शिवीर सहसमान समारूह का आयोजन किया गया। इस आसर पर कोरोना गाइडलाइन का पालन करते वे रक्तदाताओं ने रक्तदान किया। नहीं आती है। भारतिय रेड क्रोस सोसाइटी पूर्वी सिंभूम शाखा की ओर से रक्तदान करने वालों को सम्मानित भी किया गया। सोसाइटी के महा सचिव विजय सिह का कहना है कि इस समय रक्त की काफी आवशकता है। इसलिए लोग बढ़ चड़कर रक्तदान करें। रक्तदाताओं के सम्मान में यह जिवस आयूजी किया जाता है। और इस दिन को हम लोग रक्तदाताओं को सम्मानी तो करते ही हैं। आज रक्तदाता रक्तदान भी करते हैं। और रक्तदान के क्या महत्त है आदमी के जिवन में, इंसान के जिवन में, हमारे समाज के लिए यह सारी चीजों का बचार हम लोग करते हैं। जमशितपूर स्थित भारतिये रेट क्रोस सोसाइटी की ओर से समय समय पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया जा रहा है। और इसमें लोग बढ़ चड़ कर हिस्सा लेते हैं। जमशितपूर से डाक्टर राजिश कुमार लालदास के रिपोर्ट। विश्व रक्तदाता दिवस के आसर पर देवघर समाहर नाले परिसर से अनुमंडल पदाधिकारी दिनेश कुमार यादो दवारा ब्लट डोनेशन ओन वील को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया। इस दौरान उन्होंने ब्लट डोनेशन ओन वील का निरिक्षन कर रख्तदाताओं के लिए उपलब्ध स्वीधा और व्यवस्था के बारे में जानकारी भी हासिल की। प्लट डोनेशन ओन वील के लिए गाड़ी को हरी जंडी दिखाई है और यह जगह जगह जानके प्लट कलेक्शिंग करेंगी है। शुरुआत इसके भी अप्रेट कर आईगरी से तो वहां पी सारा अरेंजमेंट हो गया है। इसके बाद मद्यूपूर इसको रवाना कर दिया है। सिम्डेगा के सदर अस्पताल परिसर में आज केंद्रिय मंत्री सहखूटी के सांसद अर्जुन मुंडा द्वारा प्रदत कार्डियक एंबूलेंस का वर्चुल माध्यम से उद्घाटन किया गया। स्रेमुंडा ने उम्मीद जताई की करोना काल में जीवन रक्चक प्रणाली युक्त इस एंबूलेंस से आम लोगों को काफी लाभ मिलेगा। अपने संबोधन में उन्होंने लोगों तक सरकार की योजनाओं का लाभ पहुचाने पर जोर दिया। मौके पर सिम्डेगा में उपस्ते तधिकारियों द्वारा कार्डियक एंबूलेंस को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया गया। राजे की स्वास्ते मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि कोविड-19 से ठीक होने के बाद लोगों में शारिरिक या मानसिक रोग से ग्रसित होने की सूचना आ रही थी। ऐसे मरीजों की संख्या बढ़ रही थी। जिसको ध्यान में रखते हुए राजी सरकार ने पहल करते हुए यूएस एड की सहीयोग से निष्ठा स्वास्ते संपर्क ओनलाइन आप शुरू करने का निरने लिया है। इसके द्वारा पोस्ट कोविड मरीजों को निशुल्क टेली मेडिसीन की स्विधाएं प्रदान की जाएंगी और टोल फ्री नंबर सुन्य साथ 314821385 से चिकित से सहायता मिलेगी। देश में कोविड के सक्रिय और नए मामलूं की संख्या में लगातार गिरावटा रही है। पिछले 24 घंटों में सक्रिय मामलूं की संख्या में 50,000 की कमी आई है और इस समय देश में कोविड के 9,73,000 मरीज हैं। पिछले 24 घंटों में 70,421 ने मामले दर्ज किये गए। स्वास्ते मंत्राले ने बताया है कि इस दोरान 3,921 लोगों की मौत हुई अब तर 3,74,000 से अधिक लोगों की कोविड से मौत हुई है। इसके देनिक मामलों में लगातार किरावट दर्ज की जा रही है। किन सरकार और राजी सरकार के प्रयासों से आज देश भर में 70,000 के करीब नए मामले साबने आया हैं जो कि पिछले 74 दिन में सबसे कम है। वहीं देश में अब कुरोना संक्रमर के सक्री मामलों के संक्या 10,00,000 से भी नीचे हो गई है। साथी देश में पॉजिटिविटी दर्वी 4.71 पीज़ी रह गई है। सास्तव परिवार कल्यान मंत्वाले के मताविक पिछले 24 घंटों में 70,421 नए दैनिक मामले दर्ज किए गए हैं वहीं 1,19,501 मरीज उप्चार करवा कर सौस्त हुए हैं बीते 24 घंटे में। जिसके बाद देश में रिकवरी रेट बड़कर 95.143 फीज़ी हो गया है। इधर जारकंड में भी पिछले 80 दिनों बाद कल नए मरीजों की संख्या 200 के नीचे रही। स्वास्ते विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे में राजे के 22 जिलों में कोरोना के 154 नए मरीज मिले जबकि 713 लोग स्वस्त भी हुए। राजे में अब आक्टिव मरीजों की संख्या घटकर 3395 रह गई है और रिकबरी रेट बढ़कर 97.53 प्रतीशत हो गई है। देश में अब तक 25 करोड 48 लाग से अधिक कोविट टीके लगाए जा चुके हैं। स्वास्थे और परिवार कल्यान मंत्राले ने कहा है कि पिछले 24 घंटों में 14,99,000 से अधिक टीके लगाए गए। देश में व्यापक टीका करन अभियान का तीसरा चरण चल रहा है और टीका करन ही कोविट महामारी से निपटने के लिए कारगर उपाई है। केंदर सरकार, राजियों और केंदर शासित प्रदेशों के सहयोग से टीका करन अभियान को और तेज करने में जुटी है। इधर जारकंड में भी टीका करन अभियानी रफ्तार पकड़ ली है। अब तक 50 लाग से अधिक लोगों को कोविट 19 का टीका लगाया गया है। स्वास्ते विभाग की और से पिछले तीन दिनों में टीका करन को लेकर चलाए गये विशेश अभियान में करीब तीन लाख लोगों को टीके दिये गये। कोविट के दौरान अप्रवासी मजदूरों को राहत देने के मामले में केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोट में हलफनामा दायर कर कहा है कि अधिकतर राजियों में वन नेशन वन कार्ड योजना लागू है। और 32 राजियों और केंद्र शासित प्रदेसों में राश्ट्रिय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत दिसंबर 2020 तक 86 प्रतिशत लाभार्थियों तक इसका फायदा पहुँचा है। अलाकि दिल्ली, पश्चिम बंगाल, 36 गड़ और असम ने अब तक वन नेशन वन राशन कार्ड विवस्था को लागू नहीं किया है। 42 को सुरू किया गया है। पहानी बरतने का आदेश दिया है। मालुम हो कि श्री महतो आठ माह बाद चिन्नाई से इलाज कराकर जारखंड लोट रहे है। मुख्यमंत्री हेवन सोरेन ने आज रांची के तुपुदाना स्थित बायो डाइवर्सिटी पार्क का निरिक्षन किया। इस क्रम में मुख्यमंत्री ने वन विभाग के अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिये। राजी की महिला बाल विकास मंत्री जोबा मांजी ने आज पस्चमी सिंभुम जिले के चक्रधरपुर में कोविड-90 वैक्सिनेशन कैम्प का शुभारम किया। इस मौके पर उन्होंने कोरोना संक्रमन से बचाव को लेकर सभी लोगों से टीका लेने की अपील की। संजुर्ण जुर्ण से ये कोरोना से बचाव के लिए ठीका तरहन का कजकराम रखाना अमारे इसमें हो अमारे जिल्णा से आये उपाई को होना है। पश्चमी सिंभूम के उपायुक्त अनन्य मित्तल ने जिले के कराई केला स्थित राजकिये बुन्यादी विद्याले के सभागार में सिक्षकों, जन प्रतिनीधियों, मानकी, मुंडा, सेवीका, सहिया और प्रबुध नागरिकों के साथ बैठक की। मौके पर उन्होंने COVID-19 टीका करन अभियान के लाब से ग्रामिनों को आउगत कराया और सभी से टीका लेने की अपील की। पुलिस दर्मियों को दिया गया, पिरिश्टाम को दिया गया, इसके उसके बाद किसको दिया गया? साथ से ओपर नोगों को? यहां मान रहे? यहां जब 60 से उपर रोगों को दिया गया तो उसके साथ साथ 45 से उपर जो गंवीर विमाली से ज़गे हैं उनको दिया गया रामगण जिले के पत्रातू प्रकंड अंतर्गत सुदूर वर्ती बुद्ध बाजार पंचात सचीवाले में कोरोना सेंध्व्य व्यक्तियों की आत्मा शानती के लिए आज सर्व धर्म प्राथ ना का आयोजन किया गया इस इस प्रात्ना सभा में पत्रातू के प्रखंड विकास पदाधिकारी अंचला अधिकारी के साथ मुख्या सहिया सेविका के अलावा कई अन्य लोगों ने भी हिस्सा लिया इस दौरान वर्तमान में कोरोना से प्रभावित बीमार लोगों की जल्द स्वस्थ होने की कामना को लेकर भी सर्व धर्म प्रात्ना सभा का आयोजन किया गया कारेक्रम में सर्व प्रथम सामुहिक रूप से दो मिनट का मौन रखा गया और विविन धर्म गुरूओं द्वारा अपने अपने स्तर से प्रात्ना की गई राज्य मंत्री मंडल की बैठक आगामी 22 जून को राची के प्रोजेक्ट भवन स्थित राज्य सची वाले सभागार में होगी मुख्य मंत्री हिमंत सोरेन की अध्यक्सता में होने वाली इस बैठक में कई महत्वपून प्रस्ताओं पर स्विक्रिती मिलने की संभावना है जारकन में मानसून सक्रिय हो गया है मौसम विभाग के अनुसार राजे में सबसे पहले मानसून धनबाद में दस्तक दी है राचे स्थित मौसम विज्यान केंदर के वाइग्यानिक अविशेक आनन्द ने बताया कि अगले 24 गंटे में राजे में मानसून पोर्ण रूप से सक्रिय हो जाएगा प्रधान मंत्री नरिंद्र मोधी 27 जून को आकाश्वानी पर मन की बाद कारेक्रम में अपने विचार साजह करेंगे या मासिक रेडियो कारेक्रम की 78 में कड़ी होगी प्रधान मंत्री ने कारिक्रम की आगामी श्रिंग खला में लोगों से उनके विचार आमंत रित किये हैं लोग नमो एप या माई जियोवी ओपन फोरम में अपने विचार साजा कर सकते हैं वे टोल फ्री नंबर 180-110-17-800 पर भी डायल कर सकते हैं और प्रधान मंत्री के लिए अपना संदेश हिंदी या अंग्रेजी में रेकॉर्ड कर सकते हैं लोग एक नौ दो दो पर मिस्ट कोल भी दे सकते हैं और SMS से प्राप्त लिंग का अनुसरन करके सीधे प्रधान मंत्री को अपने सुझाओ दे सकते हैं और अब सिहत की बात में देखिए कोविट से कैसे सुरक्षित रह सकते हैं मधुमेह के रोगी मधुमेह रोगियों में कोविट-19 से संबंधे जटिलता हैं होने का खत्रा अधिक होता है ऐसे में वो कौन सी साफधानिया हैं जिने अपना कर कोविट संक्रमन के खत्रे को कम किया जा सकता है ये समझने की आवशकता है डॉक्टर अशोक जिंगिन जो लोग मधुमेह से ग्रस्त हैं उनमें कोविट की जटलता हैं अधिक होने का खत्रा क्यों होता है डायपटीज के मरीजों में कोविट होने की संभावना बहुत अधिक होती है क्योंकि उसके दो-तीन कारण होते हैं एक तो शुगर का मात्रा जादा होना दूसरी डायपटीज के मरीजों के अंदर को मॉर्बिडिजीज होती हैं क्योंकि वैक्सिनेशन के दोरा निश्चित रूप से वो कोविट की बीमारी को तो रोकी सकते हैं और अगर कोविट हो भी जाता है तो उसकी सीवियर्टी कम हो भी मदूमे रोगी किन बातों का ध्यान रखें जिससे कोविट के संक्रमन का खत्रा कम हो अपना रेगलर ब्लड शुगर मॉनिटर कराएं ब्लड शुगर को कंट्रोल में रखें इसके साथ साथ हाइडरेशन अच्छा रखें मतलब फ्लूइड इंटेक ठीक रहना चाहिए और तीसरी सबसे इंपॉर्टन चीज यह है आप जो दवायां लेते हैं अगर आप ब्लड पैशर की दवाई ले रहे हैं यह शुगर की दवाई ले रहे हैं उसके साथ साथ अपना फॉलॉप भी करें जो आपका डॉक्टर है उसको आप बताते रहें अपनी प्रॉग्रेस कि आपकी शुगर के लिवल नियंतरण में है या नहीं या आपकी ब्लड पैशर के लिवल से कंट्रोल में है नहीं उसके साब से वो डॉक्टर आपकी दोईयों को एड़जस्ट कर सकते हैं यदि आप भी मधुमे रोग से प्रभावित हैं तो और भी आवश्यक हो जाता है कि आप सतर्क हो जाएं, कोविड अप्रोप्रियेट बिहेवियर अपनाएं और उन तमाम बातों का ध्यान रखें जिन्हें अपना कर कोविड नाइंटीन के संक्रमन के खत्रे को कम किया जा सकता है किरिन भारदवाज, डीडी न्यूज और अब आखिर में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर प्रधार मंत्री नरिंद्र मोदी आज सैंक्त राष्ट में वर्च्वल माध्यम से मुख्य भाशन देंगे मरुस्थली करन भूमी छरन अर सूखे के बारे में करेंगे उच्ष्थरिय सम्माद विश्व रक्तदाता दिवस पर मुख्य मंत्री ने छे जीलों में ब्लड कंपोनेंट सेप्रेशन यूनिट का किया वर्च्वल शिलानियास कहा मरीज और परिजनों को साथ में डोनर लेकर चलने की बेवस्था होगी खत्म स्वास्ते मंत्री बढ़ना गुप्ता ने पोस्ट कोविड मरीजों के लिए ओनलाइन अप्लिकेशन किया लांच कहा स्वास्ते स्वीधाओं में बढ़ उत्तरी से लोगों की परिशानियां होंगी दूर और कोविड के दौरान अप्रवासी मजदूरों को राहत देने के मामले में केंद्रे सरकार ने सुप्रिम कोर्ट में दायर किया हलप नामा